हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। एक बार फिर आप सभी का आपकी अपनी favourite YouTuber Khushboo indori channel में बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे होंगे कि नेहा जो है आगे वाले कमरे में पोछा लगा रही हैं, भाभी बच्चों को देख रही हैं, बच्चों को संभाल रही हैं और सभी अपने अपने कामों में लगे हुए हैं। मम्मी ये पानी की बोतलें भर रही हैं। दोस्तों, बहुत सारी पानी की बोतलें लगती हैं बार बार खाली होती जाती हैं, भरना पड़ता है और फ्रिज में लगाना पड़ता है। मैं भी अपने काम में लगी हूँ, मैं झाड़ू पोछा कर रही हूँ। उसके बाद ये शाम का समय है, इस समय शाम के साढ़े पाँच छः बज रहे हैं और चाय बन गई है, बिस्किट चाय, सब लोग बैठ के चाय का आनंद ले रहे हैं, बातें हो रही हैं भाभी भैया और मम्मी कपड़े तह बना रही हैं सभी के। और ये मैंने सबके लिए चाय बनाई है, बिस्किट और नमक पारे, तो सब लोग चाय का आनंद ले रहे हैं। अपने परिवार के साथ जब बैठते हैं, हंसी मस्ती मजाक चलती है तो बहुत ही मज़ा आता है। ज्योति दीदी तो मेरी चली गई हैं, आज उनका आना हो रहा है, रात तक वो आ जाएंगी, आठ बजे तक उनका आना है, क्योंकि नेक्स्ट डे फिर भैया और भाभी चले जाएंगे। वो हमारे साथ चार पाँच दिन के लिए ही आए थे। अब जितना भी टाइम मिला उतना बहुत है दोस्तों, हम लोग के साथ रहे, हम लोग साथ रुके, यही बहुत अच्छा लगा हमको। तो सबकी चाय नाश्ता हो रही है और इस समय रात के आठ बज रहे हैं। ज्योति दीदी आ चुकी हैं, दोनों बच्चे डुग्गू और बिट्टू ज्योति दीदी नानी के घर गए थे, मैंने आपके साथ शेयर किया था। चार पाँच दिन नानी के घर रहकर वो आज आ गए हैं, क्योंकि नेक्स्ट डे फिर भैया को भी निकलना है, तो उनसे भी मिलके ही जाएंगे। उनसे बोल दिया था कि दीदी आप आ जाना, तो दीदी आ चुकी हैं। गर्मी ज़्यादा है तो पानी ठंडा और कोल्ड ड्रिंक वगैरह दी जा रही है उनको। अब सीधा खाना ही लेंगे हम लोग, क्योंकि रात तो हो ही चुकी है। ये मेरा नेक्स्ट डे का वीडियो है दोस्तों। आज भैया जो है जा रहे हैं, भैया और भाभी, उनकी विदाई हो रही है। हमारे साथ वो तीन चार दिन के लिए ही रहे, नेहा के बर्थडे पर आए थे, सरप्राइज़ दिया था और तीन चार दिन रुके, उसके बाद फिर अब वो जा रहे हैं। उसके बाद भाभी जो है अपने मायके भी जाएंगी, दो चार दिन वहाँ पे भी रहेंगी और उसके बाद फिर वो सीतापुर चली जाएंगी। भैया का अपना काम है, अपनी नौकरी है, तो वो भी ज्वाइन करना है, वो भी काम ज़रूरी है। हम लोग सभी के साथ खूब अच्छे से रही और खूब अच्छे से उन्होंने इंजॉय किया। आप देख रहे होंगे कि मेरा तो वीडियो बन ही रहा है और उनका भी साथ साथ बन रहा है। ये काम भी ज़रूरी है। अब ये सब करती हैं, बनाती हैं, तो ये सब चीज़ें भी ज़रूरी रहती है, मैंडेटरी रहती हैं। तो बस सबसे विदाई लेते हुए, सबको शुभकामनाएं देते हुए भाभी अपने मायके जा रही हैं। उनका देवर यानी मेरा छोटा भाई चुन्नू उनको बस स्टॉप तक छोड़ने जा रहा है। आज मम्मी पापा जो हैं वो गए हैं अपनी बहन से मिलने, बहन को देखने। आ, मेरे पापा की जो बहन है, मेरी बुआ है, उनकी तबीयत ठीक नहीं है, तो उनसे मिलने गए हैं, उन्हें देखने गए हैं। और वो तो मेरी बुआ हो गई और मेरे पापा की जो बुआ हैं वो शांत हो गई हैं तो उनका एक प्रोग्राम होता है त्रयोदशी वगैरह, उसमें भी शामिल होने गए हैं। तो पापा, मम्मी, अंकल, मौसी सब लोग गए हैं और आज भाभी भैया भी चले गए हैं। तो आज हम चार बहनें ही घर में हैं और उनके बच्चे हैं, नीचे चाचा चाची हैं तो इतने लोग हैं। आज मैं क्या कर रही हूँ कि सब लोग आज फिर से काम पे लगे हुए हैं। मम्मी की किचन जो है सबके आने से एकदम अस्त व्यस्त हो गई है तो किचन में लगे हुए हैं। ये आप देख रहे होंगे इधर पर ये सारे डब्बे निकाल के रखे हुए हैं, इनको धोएँगे। उसके बाद उससे पहले पहले खाने काम करने से पहले पेट पूजा होनी ज़रूरी है। तो प्रीति दी जो है जबे बना रही हैं। जबे दिखाओ प्रीति दी कौन से होते कैसे होते हैं? जबे होते हैं हाथ से बनाने वाली जो छोटी छोटी सी सिवाई होती हैं उन्हें जबे बोलते हैं। चलिए अंदर से दिखाते हैं, ठीक है? ये अंदर तो मार्केट वाली है। अच्छा हाथ से भी बनती है ना? हाँ। दिखाओ। इसकी प्लेट हटा दो तो। ये जबे बन रहे हैं और इनको हाथ से भी महीन महीन बनाई जाती है, लेकिन ये मार्केट वाली है। जबे बन के तैयार हो गए हैं, चाय बन रही है। पहले चाय नाश्ता कर लेते हैं, उसके बाद फिर हम लोग जो है काम में लग जाएँगे। और आज हम चारों बहनों ने, चारों ने नहीं, तीनों ने थोड़ी थोड़ी सी मेहंदी भी लगाई है। वही थोड़ा सा वाइट हेयर तो सबकी प्रॉब्लम है, मोस्टली सभी लोगों की है। तो हम लोग जो है मेहंदी भी लगा ली है, काम भी करते जाएँगे। और नहाना धोना हो हो ही चुका है, लेकिन फिर भी लगा लिए, फिर सेकंड टाइम भी नहा लेंगे और काम में भी लगे रहेंगे। और यहाँ पर आप देख रहे होंगे, यहाँ पर नेहा अपने बेबी को लाइट खोल देते हैं। नेहा अपने बेबी को जो है, ये नेहा का बेबी है, ये आप देख रहे होंगे, अभी सो के जगे हुए हैं। नेहा अपने बेबी में लग गई हैं। उसके बाद इसको थोड़ा सा फ़ीड वगैरह करा के इसको बच्चे खिलाते रहेंगे और नेहा भी काम करेंगे। और हमारी जो बड़ी बहन है वो नहा धो के जो है पूजा करने गई हैं। इसके बाद हम लोग सब लोग मिलके चाय नाश्ता करेंगे। उसके बाद पूरे घर की ऊपर के साफ़ सफ़ाई करेंगे, किचन साफ़ करेंगे, काम करेंगे, ठीक है। ये आप देख रहे होंगे दोस्तों, चाय नाश्ता चल रहा है। नाश्ते में दीदी ने जबे बनाए हैं। जबे यानी कि छोटी छोटी सी सेवई आती हैं जिन्हें हाथों से भी बनाया जाता है और जिन्हें मार्केट से भी जो मिलती हैं वो वैसी भी बनाई जाती हैं। तो ये तो मार्केट वाली है। हमारी ज्योति जो है जबे बहुत अच्छे बना लेती हैं। तो अगर आप चाहें तो मैं उन्हें वीडियो में आपके साथ शेयर कर सकती हूँ। हम चारों बहनों का चाय नाश्ता चल ही रहा है और अब इसके बाद हम लोगों को किचन की साफ़ सफ़ाई और रूम की साफ़ सफ़ाई करनी है। आप देख भी रहे होंगे कि कुछ डब्बे तो मैंने धुल के भी रख दिए हैं। नेहा के बाबू को भी संभालना है और काम भी करना है, तो थोड़ा ज्योति जी संभाल ले रही हैं, थोड़ा उनके बच्चे भी देख ले रहे हैं, सब बच्चे मिलके और हम लोगों का काम चल रहा है। सारे डिब्बे मैंने निकाल लिए हैं थोड़े थोड़े करके मैं धो लेती हूँ। हालाँकि हमारे यहाँ सिंक भी है, हम वहाँ भी धो सकते हैं, लेकिन वहाँ दोस्तों मैं कब तक खड़ी रहूँगी? खड़े खड़े पैर दुखने लगेंगे। तो हम लोग जब भी ज़्यादा बर्तन होते हैं, ज़्यादा कुछ साफ़ सफ़ाई का रहता है तो हम लोग बाहर निकाल देते हैं। नेहा ने बच्चा अपना ज्योति दी को संभालने के लिए दे दिया है और नेहा काम पे लग गई हैं। अब दोस्तों हम चारों की चारों जब चले जाएँगे तो मम्मी अकेली रह जाएँगी, वो कितना काम करेंगी, कितना संभालेंगी, कैसे क्या करेंगी। तो हम लोग जब भी आते हैं तो साफ़ सफ़ाई और धोना धाना सब करके ही जाते हैं। तो अब हम लोग का बस जाने का ही समय आने ही वाला है तो जितना काम ज़्यादा से ज़्यादा हो जाएगा हम लोग करके ही जाएँगे। जब मैं यहाँ आई थी दोस्तों तो डब्बों पर और सामानों पर बहुत ज़्यादा धूल जमी हुई थी। तो जिस दिन मैं आई थी उस दिन मैं नेक्स्ट डे ही काम पर लग गई थी। लेकिन अब हम चारों बहनें हैं तो एक साथ मिलके सब लोग उनका काम निपटा देंगे। बहुत काम फैला हुआ है, जब लोग बढ़ जाते हैं तो काम भी ज़्यादा फैल जाता है। ऐसा तो आप सभी के घर में भी होता होगा दोस्तों। तो आज हम लोग किचन रूम सब एक साथ ही निपटा देंगे, जिसके कपड़े धोना धाना होगा वो सब भी कर देंगे। मम्मी पापा भाभी भैया सभी लोग चले भी गए हैं, कम लोग हैं तो उसी में ही सब लोग आ, सब जैसा होगा वैसा सब निपटा लेंगे। नेहा तो अपना बच्चा भी देखती जाती हैं और साफ़ सफाई भी करती जाती है, काम भी करती जाती हैं। ज्योति दीदी, प्रीति दीदी सभी अपने काम में लगे हैं। ज्योति तो बच्चे को संभाल के भी काम कर रही हैं, आटा जो है टंकी में भर रही हैं। और हमारी जो प्रीति दीदी हैं वो काम भी करती जाती हैं और किचन में जो खाना पीना बनना रहता है उसकी ज़िम्मेदारी भी वो संभाल लेती हैं। हालाँकि मैं खाना पीना तो नहीं देखती हूँ, मैं तो साफ़ सफाई, झाड़ू पोछा, बर्तन और और सारे काम मैं संभालती रहती हूँ, लेकिन मेरी प्रीति दी जो है वो हमेशा किचन में जो खाना पीने का रहता है उसको संभाल लेती हैं। आप देख रहे होंगे कि किचन प्रॉपर हो गई है, साफ़ सफाई हो गई है, सारे डब्बे जो है धुल के जमा दिए हैं, सारा काम कर दिया है। इस समय दोपहर के दो बज रहे हैं, अब हम लोग खाना पीना खाएँगे और मैं अपनी वाणी को यहीं विराम दे रही हूँ, अपने ब्लॉग को यहीं एंड कर रही हूँ। आई होप आपको ये वाला भी ब्लॉग अच्छा लगा हो। अच्छा लगे तो दोस्तों लाइक करें, शेयर करें, जो नए जुड़े हैं वो सब्सक्राइब भी करें। साथ ही साथ दोस्तों दीदी ने शाही पनीर की सब्ज़ी बनाई है, तो अब हम लोग खाना खाएंगे, थोड़ा रेस्ट करेंगे और आपको भी बाय बाय दोस्तों, और पूरा वीडियो देखने के लिए thank you.